नमस्कार आप लोग देख रहे हैं IDI News तो आईए दोस्तों जानते हैं आज की ताजा ब्रेकिंग खबरे और मुखे समाचारों के बारे में सरकार ने पहले फेस के तहथ 8 जून से धर्मिक अस्तल होटल सैलून डेश्टूडेंट खोलने की जादत जी है हलाकि सरकार ने सर्तों के साथ खोलने की अनुमती दी है बता दे कि करोना वारेस से रिपटने के लिए देश फिलहाल लॉकड़न के दौर से गुजर रहा है किंद सरकार ने लॉकड़न यानी 5 जून से 30 जून तक के लिए गाइडलाइन जारी कर दियेगे इस लॉकड़न 5 के बतले अनॉक वन कहा जा रहा है इसके ताथ सभी गती वीदियो को चरनबत तरीके से खोलने के लिए ने निर्दा निर्देश जारी किये गए हैं हलाकि रात 9 बजे से लेकि सुवा 5 बे तक सभी गती वीदियो पर पूरी तरह से रोक रहेगे इस गती वीदियो को कंटेंज जोन के बाहर ही खोला जाएगा पहले चरन में 8 जून के बाद धर्मिंग अस्तल होटल रस्टरडान सौपिंग मॉल को खोलने के अनुमती दी गई है इसके अलावा सरकार अलग से इंडिसा निर्देश जारी करेगी दूसरी चरन में स्कूल कॉले सिच्छा प्रिसान संस्थान और राज और केन साथिस परदीशों की सरकारी से विमर्स के बाद जूलाई महीने में खोलनी के अनुमती दी जाएगी तीसरे चरन में परस्थितियों के विशलेशन के बाद अंतराष्टिय बीमान, यात्रा, मेट्रो सुबाय, सिनेमा हॉल, जिम स्विमिंग पूल और मरंजन पारक आदी को खोलने की तारिखों की गोस्ना की जाएगी पेट्रोल और एलपीजी गैस के दाम में बदलाव, हर महीने की पहले तारिख की पेट्रोलियम पदार्थ के दाम तैके जाते हैं, जिसमें पेट्रोल, डीजल समित एलपीजी गैस भी सामिल है, बता दे कि लॉकडॉन की बज़ा से परिवाहन सेवा बंद होने के बाद इं पेट्रोल डीजल पर बैट को बढ़ा दिया है, अब एक जून से पेट्रोल के दाम में इजाफा हो सकता है, वहीं एलपीजी गैस के दाम भी सरकार ने कम किये थे, अब लोगों की नजर है कि एक जून से एलपीजी के गैस के दाम में बढ़ुतरी की जा सकती है सुप्रीम कोट का आदेश प्रवासी मजदूरों से बसो ट्रेन का किराया ना लिया जाए, सफर सुरू करने से पहले राजुने खाना मुहया कराये परवासी मजदूरों के पलाइन पर सुप्रिम कोट ने गुरुबार और को अंत्रिम आदेश दिया है कोट ने कहा है कि ट्रेन और बसों से सफर कर रहे है परवासी मजदूरों से किसी तरीका का किराया ना लिया जाया चाई कोट ने आदेश दिया है कि फसे हुए मजदूरों को खाना मुहिया कराने की विवस्था भी राज सरकार ही करें इस मसले पर अगली सुनवाई अब पांच जून को होगी आपको बतादे कि इस सुप्रीम कोट ने कहा है कि ट्रेन और बस से सफर कर रहे पर वासी मजदूरों स इंत View के खाना राज सरकार मुहिया हरा राया हूं को खाना कहा मिलेगा और राजिस्टेशन कहाऊऊंगा इसकी जानकारी भी विस्तित्री से दिया जाए राज सरकार प्रवासी मजदूरों के लिए रेजिस्टर की प्रेकिरिया को देखे और या भी सुनिश्चित करे कि उन्हें घर के सफर के लिए जल से जल ट्रेन या बस मिले सारी जानकारी इस मामली से संबद्धित लोगों को दी जाए अगर आप भी हवाई यात्रा करते हुए कहीं जाने की सोच रहें तो एक बार फिर से सोच ले ऐसा इसले कहा जा रहा है कि क्योंकि हवाई यात्रा के सुरू होने के बाद लगातार ऐसे मामले सामने एर जिसमें यात्रा करने वाले करोना पॉजिटिव पाए गए हैं यानि कि तमाम सुरच जिन्सियों के बाद भी करोना का खत्रा कम नहीं हुआ इंडिको के फ्लाइट में अब तक की 11 करोना पॉजिटिव लोग यात्रा कर चुके हैं इंडिको एरलाइन्स की तरफ से बताया गया है कि 26 मई से 27 मई यानि दो दिन में अलग-अलग फ्लाइट में यात्रा कर चुके कुली 11 लोग करोना पॉजिटिव पाए गया है इंडिको ने बताया कि कुछ बिना लक्षन वाले पसेंजर जीने यानि को फ्लाइट में यात्रा किया है करोना को रोकना आसान नहीं बाइरस के साथ जीने की आदर डालनी होगी हर कोई यही सवाल पूचता है कि ये करोना कब खतम होगा हर को यही जानना चाता है कि आखिरकार हम सब की पुरानी जिंद्गी फिर से कब लोटेगी कब हम अपने पुरानी आत्तों के साथ जीएंगे तो काईदे से इसका कड़वा सच यह है कि फिलहाल तो करोना के साथ जीने की आदर डालनी पड़ेगी ना ही आदर डालनी पड़ेगी बलकि रोजमर्रा की जिंद्गी की बहुत सारी आत्ती भी बदलनी पड़ेगी उसे अपनाना भी अपने आप सीखना पड़ेगा क्योंकि करोना फिलहाल जाने वाला नहीं है बलकि हमारे साथ घूने बाला है पिछले साल इद और इस साल की इद की तस्वीर देखे तो जिंद्गी बदलने का मतलब समझ में आ जाएगा यहां तो रसमें दुनिया भी थी मौका भी था दस्तूर भी था फिर भी इद से लोग दूरी रहे और कास बात स्रिफ इद की होती तो सब कुछ किया जा सकता था मगर अब तो कहने वाले कहरें कि क्रोना के साथ जीने की आदर डालनी पड़ेगी यानि क्रोना से पहले की जिंद्गी जीने का जो तरीका था उसे बदलना पड़ेगा और हमें सब के साथ मिलकर बदलना ही पड़ेगा हाथ मिलाना और गले लगना सब साइद आप तस्वीर लोग को देखने को मिले। सबजी बेचने वाला का बेटा बना बिहार बोड का टॉपर जी हाँ बिहार बोड का रिजल्ट घोसित कर दिया गया है रोताज जिले के हिमानसु राज बिहार टॉपर बने हैं हिमांसु राज के पिता सुवासी सिंग सबजी बेचकर अपने परिवार का भरन पोशन करते हैं, माता मंजु देभी कुशल गिरहनी हैं, हिमांसु राज के पिता सुवासी सिंग भीक्रम गंच के टटपर बजार में सबजी बेचते हैं, बेतरीन, साधारन, परिवार का दार्थी था हिमांसु ने मताया कि बोट की परिच्छा के लिए उन्होंने विसेश मेहनत किया ता हुआ दिन में करीब 14 घंटे पढ़ाई करते थे। दुरों के लिए ट्रेन में सारी सुब्दाएं उपलब्द कराई जाएगी लेकिन मुंबई से बिहार जारी सरमिक ट्रेन सरकार के सभी दाबों की पोल खोल रही आलम यह है कि मुंबई से कटिहार के लिए ट्रेन 40 घंटे में भी गंतब अस्थान पर नहीं पहुंचे इसके गई है ठ्रेन में यात्रा कर रहे एक यात्रे ने बताया कि ट्रेन जहां तां स्टेशनों पर रोकी जारे है ट्रेन में खाना तो दूर की बात पानी तक नसीब नहीं हो रहा सब पूरी छमता से चल सकेगी एर-India relief फ्म अरी कोट ने 25 माई को हुई बिसे सुनवाई में एर इंडिया को नौन सिट्डूल इंटरनेशनल फ्लाइट के मामले में थोड़ी सी रहा दिये है यह फ्लाइट बिदेश में फसे भारतियों को बापस लाने के लिए चलाई जा रही है कोट ने कहा है कि एर इंडिया 6 जून तक 10 दिन के बीज खाली सीर छोड़ने बिना प्रचालन कर सकती है इसके बाद इस फ्लाइट का प्रचालन बंबें हाई कोट के अदेश के मुताबिक होगा लाइव लॉक के मुताबिश सुप्रीम कोट नेया आदेस बॉम्बे हाई कोट के 22 मई को आदेस के खिलाब दाखिल नागरिक उडान मंत्रे और एर इंडिया की याचका पर सुनाई करते हुए दिया है बॉम्बे हाई कोट ने उस आदेस में एर इंडिया को सोसल डिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए बीच की शीट खाली रखकर पर चालर करने को कहा था इस मामले पर सुम्री कोट ने 25 में को काये कि समाने हालत में हम हाई कोट के अंत्र आदेस में दखल देने के पक्च में नहीं होते आपको बता दे कि बॉम्बे हाई कोट में एर इंडिया के ए केरल मॉडल की जरुवत राज सरकार ने मांगी मदद महराज सरकार ने करोणा से बुरी तरह परभावित पूने बॉम्बे आदेदिक इलाके में महामारी से लड़ने के लिए अप्चारिक रूप से पत्र लिकर केरस सरकाल से साहिता मांगी है महराज के स्वास मंत्री महामारी संकट से निपटने के लिए डॉक्टर और नर्सों की मांग किया है मेडिकल एजुकिशन और रिसर्च के डारेक्टर निदेक से डॉक्टर टीपी लाहने जो नोडिल अधिकारी है ने कहा है कि निकट भविस और पूने में करोना मालने की संक्या बढ़ने की आकांसा है उन्होंने महाराष्ट के स्वास अधिकारियों की साहिता के लिए बिसेश डॉक्टर और नर्सों की पचास टीम के लिए मंतरी सैलेजा से अनरोध किया है आपको बता दे कि उनकी सेवाओं के लिए महाराष्ट MBBS डॉक्टर को प्रती मही ने 80,000 रुपे और MD और MS विसेश डॉक्टर को प्रती माँ 2,000 रुपे का भुक्तान करने के लिए तियार है जिसमें फीजीशन और गहन्चिकित्सिक भी सामिल है तीसरी खबर भी चीनी बाइरस से ही आ रही है जिहां लॉक्टान में छूट से बड़े क्रोणा केस लेकिन इस्थिती काबू है जिहां आपको बता दे कि केजरी वाल ने एक बयान शेर किया है दिल्ले के मुख मंतर अजबिन केजरी वाल ने करोणा बाइरस पर एक प्रेस काफरेंस किया पिछले दिन दिनों से दिल्ले में करोणा का केस लगातार बढ़ रहा है इस पर बात करते हैं साथी साथ उन्होंने यह भी काई की इस्थिती काबू में हैं 17 तारी को लॉकडाउन में काफी धिल दे गई है आज एक हपते बाद भी या मैं कर सकता हूं कि इस्थिती नियंतरन में और कोई घबडाने बाली बात जब लॉकडाउन में धिल दी गई थी तब हमें अमीद थी कि केस में थोड़ी बरोत्री होगी थोड़ा बरोत्री यानि कि जितने ठीकों उतने ही विवार है क्रोणा की बज़ा से अब तक दिल्ली में 201 लोग की मौत हो चुकी है। महाराश नम निर्मान सेना के अधश राश ठाकरे ने भी पलटबार किया है।